Hey there, welcome to another video. और आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं, ओह I am sorry, मुझे बहुत ज़ोरों से आज सर दर्द हो रहा है। मैं एक मिनट google पे सर्च करके आपको बताता हूँ बाद में।
2,000 years later.
What are the symptoms that associated with the headache? What are the other conditions that associated with the headache? What are the medicines used for the headache? Oh, मेरे को ब्रेन ट्यूमर है। Oh my God. क्या आपके साथ भी ये होता है कई बार, या तो फिर आपने कभी ये एक्सपीरियंस किया होगा? तो ये वीडियो पूरा देखना, इस वीडियो को मिस मत करना, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है। गूगल पे हम बेसिकली हमारी हेल्थ से रिलेटेड दो चीज़ें बहुत ज़्यादा सर्च करते हैं, एक है सिम्टम्स एंड एक है मेडिसिन। गूगल पे हम ये सब चीज़ें इसीलिए ज़्यादा सर्च करते हैं क्योंकि डॉक्टर के पास जाने में तो किसी को मज़ा आता नहीं होगा, और दूसरी थिंग कि टाइम भी बच जाता है, पैसे भी बच जाते हैं और बहुत जल्दी तुरंत इंस्टेंट एक रिजल्ट भी मिल जाता है। मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि गूगल बुरा है, उस पर ये सब सर्च नहीं करना चाहिए, हमें ये सब सर्च करना चाहिए, लेकिन सिर्फ नॉलेज के लिए। अगर हम सिम्टम्स एंड मेडिसिन को सिर्फ नॉलेज के लिए सर्च करते हैं तो it's a best thing and Google is a best source. लेकिन हम गूगल की कही हुई बातों को हमारी बॉडी पे अप्लाई करते हैं, so that's the wrong thing. And why that's the wrong thing I tell you. Point number 1, अगर आप मान लो कि आपको हेडेक है और आप गूगल पे ऐसा सर्च करते हो that what's the probable diagnosis for the headache, यानी कि हेडेक के साथ कौन सी बीमारी जुड़ी हो सकती है, तो गूगल आपको वो सारे सर्च रिजल्ट दिखाएगा जिसमें हेडेक देखने को मिलता है। जैसे कि माइग्रेन हो गया, ब्रेन ट्यूमर हो गया, ब्रेन की कोई वेसल में कोई डैमेज हो गया, तो आपका दिमाग उन सारे वर्ड्स को देखकर डर जाता है। और अगर उनमें से कोई बीमारी का सिम्टम आपके सिम्टम से मैच हो जाता है तो आपका दिमाग ऐसा सोचने लगता है कि हाँ, मुझे यही बीमारी है, मुझे यही सीवियर प्रॉब्लम है। और इसी कंडीशन को बोलते हैं हाइपोकॉन्ड्रिया, जिसके केसेस इंडिया में पर ईयर 1 मिलियन से भी ज़्यादा देखे जाते हैं। और ये सारी चीज़ें ऐसी है कि उस पर लोग ज़्यादा बात नहीं करते, कोई उतना अवेयरनेस नहीं है। तो I think मुझे ऐसा लगा कि इस पर वीडियो बनाना चाहिए ताकि लोग और भी ज़्यादा अवेयर हो सकें। सेकेंड पॉइंट, आप अपने आप को मिस डायग्नोज कर सकते हैं। अब मान लो कि आपने कोई मेडिकल टर्म सर्च किया गूगल पे, तो गूगल ने उसके बहुत सारे पेजेस दिखाए, बहुत सारे आर्टिकल्स दिखाए। आप सब तो पढ़ने वाले नहीं हो, आप एक दो ही पढ़ेंगे ऊपर के, और तभी से आप अपने आप को डायग्नोज कर लेते हो। लेकिन आपको ये नहीं पता होगा कि बहुत सारे डिसीज़ होते हैं जिसके बहुत सारे टाइप्स होते हैं, बहुत सारे डिसीज़ जिनमें सिमिलैरिटीज़ भी होती है और बहुत सारे डिसीज़ होते हैं जो एक दूसरे के साथ लिंक्ड होते हैं। तो उन सब के बारे में पता नहीं किया जा सकता और एक 5 मिनट का वेब सर्च आपको प्रॉपर डायग्नोसिस नहीं दे सकता।
अगर ऐसा वाकई में होता तो डॉक्टर्स को इतना पढ़ना नहीं पड़ता और डॉक्टर्स को एक डिसीज़ डायग्नोज करने में बहुत सारे टेस्ट भी नहीं करवाने पड़ते। यही चीज़ें फिर बाद में आगे जाकर एंग्जाइटी को डेवलप करती है और एंग्जाइटी सीवियर भी बन सकती है। थर्ड पॉइंट, आपको रियल हेल्प मिलने में देरी हो सकती है। अब उसके लिए ले लेते हैं अभी का recent example, corona virus infection. अगर कोरोना वायरस इन्फेक्शन तो अभी रिसर्च हुआ कि ये कोई नया डिसीज़ है, अगर उससे पहले आपको कॉमन कोल्ड, फीवर, कफ या शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ जैसे सिम्टम देखने को मिलते हैं और आप गूगल पे सर्च करते हो कि मेरे को ये सिम्टम्स हैं, तो गूगल आपको दिखाएगा that you have common cold और राइनाइटिस और एनी अदर डिसीज़। लेकिन तो आपने 2-3 हफ्ते तो उससे चला लिया, मेडिसिन से चला लिया, फिर चीज़ बहुत ही सीवियर हो गई और फिर आप डॉक्टर के पास गए, फिर आपको पता चला कि आपको तो एक नया ही डिसीज़ है जिसका नाम है कोविड-19। तो फिर हेल्प मिलने में देरी हो गई और कंडीशन जो थी वो और भी सीवियर हो गई, और भी ज़्यादा मनी फिर उसमें वेस्ट होंगे और भी ज़्यादा टाइम उसमें वेस्ट होगा। फोर्थ पॉइंट, बहुत सारे लोग जो कॉमन डिसीजेज होते हैं उसकी मेडिसिन्स गूगल पे देखकर ले लेते हैं। ये चीज़ें तो बिल्कुल ही नहीं करनी चाहिए, क्योंकि आपको नहीं पता होगा कि दुनिया में जितनी भी मेडिसिन्स हैं उन सबके अलग अलग यूज़ होता है, उन सबके अलग अलग क्लास होता है, उन सबके अलग अलग डोज होते हैं कि ये मेडिसिन इतने डोज पे ही देनी होती है, ये मेडिसिन अगर हमें दिन में 2 बार लेनी है, 3 बार लेनी हो तो उनको डोज में कितना गैप होना चाहिए, वो एक प्रोफेशनल ही आपको बता सकता है। दूसरी चीज़ कि अगर आपको कोई डायबिटीज़ है या कोई और डिसीज़ है तो उसमें कौन सी मेडिसिन लेनी है, कौन सी मेडिसिन नहीं लेनी है, वो भी एक प्रोफेशनली आपको बता सकता है। आप खुद डिसाइड नहीं कर सकते। ये चीज़ें आपको गूगल पे मिल जाएगी लेकिन आप डिसाइड नहीं कर सकते। तो ये चीज़ तो बिल्कुल ही नहीं करनी है कि गूगल पे देखकर मेडिसिन को लेना है। अगर आपको कोई प्रॉब्लम है या तो फिर आपको कोई मेडिसिन लेनी है तो आप कोई प्रोफेशनल को दिखा कर ही उसे ले, ऐसा ही मेरा एक सजेशन रहेगा। यही था आज का एक शॉर्ट वीडियो। I hope कि ये वीडियो से आपको कुछ जानने को मिला हो, ये वीडियो अच्छा लगा हो, और अगर अच्छा लगा है, जानने को मिला है तो please hit the subscribe button and hit the bell icon. मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।